प्रणाम, मैं praveen pandey और आप देखना शुरू कर चुके हैं pandit ji। आज हम इस वीडियो में आपके प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। तो चलिए बिना विलंब किए वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं आपके प्रश्नों के उत्तर को। दीपक सैनी जी का प्रश्न है कि रोज हम किसी भी मंत्रों को या किसी भी मंत्र को कितना जपें कि हमारी कुंडलिनी बैलेंस हो। देखिए दीपक जी, कुंडलिनी विषय बहुत बड़ा विषय है, ये एक सागर है जिसका कोई छोर नहीं समझ में आएगा आपको। इसमें बहुत सारे नियम, बहुत सारे कायदे, बहुत सारे कानून होते हैं। कुंडलिनी शक्ति अगर आप नहीं भी चाह रहे हैं, हो सकता है कि कुछ कर्म ऐसे आपके द्वारा हो रहे हों कि वो अपने आप ही जागृत हो जाए। हो सकता है कि आप करते रहें, न जागृत हो। वैसे इसके कुछ नियम होते हैं, ऐसा नहीं होता है कि किसी भी मंत्र को आप जपें और कुंडलिनी शक्ति बैलेंस हो जाए। बैलेंस करने के लिए कुछ योग किए जाते हैं जपों के साथ में। अब देखिए, मैं ही जब कुछ आपको कोई किसी साधना बिठाता हूं तो कुछ योग आपको बताता हूं कि ये योग आपको करना है, ये ध्यान आपको रोज करना है। उन चीज़ों से कुंडलिनी शक्ति बैलेंस होती है। और कुंडलिनी शक्ति बैलेंस करने का तात्पर्य ये है कि जब भी आप मंत्र जप कर रहे होते हैं तो वो स्टोर हमारे शरीर में होती है। शरीर मतलब सातों चक्रों में वो स्टोर होती है धीमे धीमे। पहले उतना जप करें कि आपके मूलाधार चक्र को जागृत किया जा सके, उसे शुद्ध किया जा सके। तो पहले शुद्धिकरण पर, पर, पर ध्यान दें। ये अपने दिमाग से निकालें कि किस मंत्र से बैलेंस होता है। किसी मंत्र से बैलेंस नहीं होती है, बैलेंस स्वयं से करना पड़ता है। जब आप आध्यात्म के क्षेत्र में आएंगे, जप करेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि अब पता चला कि आप जप कर किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, आपको कुछ महसूस ही नहीं हो रहा है। पर वहीं पे एक ऐसा व्यक्ति है जो जप कर रहा है और उसे ये महसूस हो रहा है, जैसे एक छोटा सा, अम, एक्सपीरियंस सबको लगभग होता है जिनके भी कुंडलिनी शक्ति स्टार्टिंग फेज में होती है, तो उसको एक छोटा सा, अम, फीलिंग आती है कि उसके मूलाधार चक्र से कुछ चीज़ें ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं, घट रही हैं। जैसे आप एम्पलीफायर में पुराने देखेंगे, जब गाने बजते हैं तो लाइट ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती है। सेम इसी तरह से वहाँ पे कुछ तरंग टाइप की ऊपर उठ रही है, डाउन हो रही, उठ रही है, डाउन हो रही है। जब ऐसा महसूस होता है तो ये एक साइन होता है कि हाँ, आपका मूलाधार चक्र अब जागृत हो रहा है। तो इसमें बहुत सारे प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं, बहुत सारे नियम हम फॉलो करवाते हैं, ताकि अगर व्यक्ति इस चीज के लिए उपयुक्त है, उसका शरीर उपयुक्त है, व्यक्ति उपयुक्त है कि उसकी कुंडलिनी शक्ति जागृत हो सके, तो उसको आगे बढ़ाया जाता है। बेसिकली मेरी जागृत नहीं है, इसलिए मैं दूसरों के पास उन्हें भेजता हूं जिनकी जागृत है, वो उनकी सलाह उनको मैं प्रोवाइड करवाता हूं। आपको करना क्या चाहिए कि सूर्य नमस्कार रोज करिए, कम से कम 108 बार सूर्य नमस्कार करिए, हो सके तो मंत्रों के साथ में करिए, इससे कुंडलिनी शक्ति आपकी बैलेंस होगी।